लमस्कार स्वागत है आपका नफ्तेश टीवी में मैं हूँ आपके साथ रिशा हुसेन बुलिटिन की शिरुवात करते हैं इस वक्ती हर्लाइन्स के साथ हर्याना में पीएम मोदी ने चुनावी रैली को किया संबोधित कहा विकास के पत पर चलना शुरू कर चुका है जमू कश्मीर हर्याना के सीयम मनोहर लाल खटर ने चुनावी रैली को किया संबोधित सोनिया गांधी को अधिक्ष बनाए जाने को ले कर दिया विवादित बयान बयान के बाद गुस्साई कॉंग्रेस हर्याना की नू में मोधी सरकार परबर से राहुल गांदी कहां मोधी सरकार ने अर्थव्यवस्ता की उड़ाई धजियां रो रहे छोटे व्यपारी और अब खबरे विस्तार से राजधानी दिल्ली में वालमी की समाच की और से वालमी की जैनती मनाई गई आपको बता दें कि इस मौके पर किन्नर अखाड़ा मंड़ा लेश्वर पर और अखिल भारती हिंदू महासवा की राष्टी उपाध्यक्ष भी मौजूद रही इस मौ और देश में इतना भी प्यार प्रेम हो उतना कम है मैं चाहती हूं कि मैं आज इस मंच पे आई हूं मैं जात पात कभी नहीं मानती और मैं यहीं चाहती हूं कि सब मिलके एक रहें और हमारे देश में एकता हो खबर विजनौर से है जहां हिमपुर धीपा में चैह बदमाशों को पुलिस ने ग्रामिरों की मदद से धर दबोचा आपको बता दें की पूरा मामला बदमाश लूट की रकम का बटवारा कर रहे थे वहीं पुलिस ने आरूपियों ने नकली हत्यार भी वरामत किये यह ब मुसर की भाड़ खेतर गाउं में शरत पूर्णिमा के पावन पर्व पर प्रान प्रतिष्ठा उत्सव मनाया गया इस मौके पर खपर जोगणी मा की मूर्ती की प्रतिष्ठा की गई तो वहीं इस मौके पर पूरे गाउं में मा की भक्ती में लीन हो गया यहां दिन बर वि संख्या नियंत्रण पर बात कही है आपको बता दें कि साथ ही सरकार से कानून को जल्द लागू करने की मांग भी की गई तो वहीं रेल संबंदी अफ़ाहु से भी दूर रहने की अपील की गई है ब्योन पार्टी पॉल्टिक्स भारत के सभी जंजन के हित को ध्यान में रखते हुए मुझे लगता है बहुत जल्दी इसमें कानून बनना चाहिए और किसी भी कीमत पर इसमें दो हम दो हमारे दो इस प्रकार की एक कानून जो है बाध्यता जो है सबके लिए बराबर कि सुरत के सिल्क सिटी मार्किट में भीशन आग लग गई आपको बता दें कि सूरत के की सिल्क सिटी मार्किट में चार दुकानों में भीशन आग लग गई, भीशन आग के चलते आग की सूचना पर पहुची दमकल की गाड़ियों ने मौके पर पहुच कर आग पर काबू पा लिया, तो वहीं आग जनी में कोई जन्हानी नहीं हुई, आपको बता दें ये करीब सुभए 10 बजे की घटना है खबर जंबु सर से है जहां गांधी संकल्प यात्रा का आयोजिन किया गया, इस यात्रा की शिरुवात कारोली गाउं से की गई, जिसके जरीए पूरे देश के सभी सांसत अपने अपने शेत्र में गांधी जी के विचारों को जीवित कर रहे हैं, ये यात्रा 9 दिनों तक चलेगी तो वही यात्रा की दोरान भरुच सांसत मानसुक वसावा और भाजपा की महासचिब भरत सिंग परमार सहित कई राजनीता शामिल रहे। भारतिये जनतापाटी जिल्ला माजपे बनावी छे त्यारे मुं मनसुक वाई ने होब खोब सुभेच्छा पाठ हो छों के भरुच जिल्ला मा आजे घांधी जीनों स्प्रोती जोईने खोब आनन थयो जे 1130 मा जे मकान मा रहा था ये हूं तो वानों छोंके मंदीर से लोको सुधी पहुचे फरीथी गांधी विचार जीवन्त बने स्वश्चता अभ्यान प्रवात फेरी गांधी जीना खादी उपर ना विचारो स्वावलंबे उपर ना विचारो ये फरीथी जीवन्त बने ये आ यात्रान में मने लागे छे के फल सुरूती रहवा नी छे आ एक्सो पचास मी वर्षुनी जन्म जहिंती हुजवानों भार्तेंता पाटी तेमा खास करेने देशना प्रदान मंतिरी नरेंदर्वाई मदिये एक आहवान करुशे कि समगर देशनी अंदर तमाम लोक सबा मां गांधी संकप यात्रा निकडे आना थकी गांधी जी ना विचारो जन जन सुधी पहुचे जे गांधी जी नुझे स्वप्न नुझे भारत हतु ये बनाव माटे देशना प्रदान मंतिरी नरेंदर बे मधी जी जारे अनेक प्रकार नी गरीब उथ्थान नी गरामोदैनी योजना लेन चाले शे रोजगार लग्षी योजना लेने चाले शे गरीब माटे उचाइसुधी पॉचबा माटे एनेक प्रकार नी योजना शे गांधी जी ना जी विचार होता सुच्छता थी माड़ी रोजगारी थी माड़ी ने खेडुकों ने एक सम्रूद राष्टर बने इनना माटे जी एक गांधी जी शप्न होतु ये साचा अर्थमा देशना परदान मंत्री नरेंदर भई मोधी साकार करवा तरब जही रहाँ सोमवार सुभा महिला एवं बालविकास मंत्री ममता भुपेश ने जन सुनवाई की आपको बता दें कि इस सुनवाई के दौरान बहर से आए हुए लोगों की समस्याए सुनी समस्याए सुनने के बाद भुपेश ने उनकी समस्याओं को निराकरण का हवाला भी दिया वही काउंग्रेस ने जो वादा किया था लोगों से गुड गवर्नेंस देने का उसका हम प्रतिफल यहां पर प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के कारायले में दे पाएं और यहां पर हम लेग सब के लिए आम जनता के लिए हमने जन्त सुन्वा ही रखी है पार्टी पॉलिटिक से उपपर उठके हम यहां पर काम करना चाहते है और हमारा प्रयास रहेगा हम सभी को उचित निर्धारन कर पाएं समझ जाका पी से से कार्याले में चाक्सु के प्रधाना चार्रे के तबादली को लेकर चात्राओं द्वारा प्रदर्शन किया गया कि प्रधाना चारे का तबादला नहीं होना चाहिए इस बात की जानकारी सभी अधिकारियों को दी गई लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई नहीं सब के बहरे हो गए हमारे बच्चों की बच्चों की पढ़ाय का नुख्सान होका किसी को निए है किसी की पास जवाब कि नुख्सान होगा लेकिन वहां के जो लोकल जन्रप्रति दिदी हैं हमारे वर्तवान विदाइक है को आज दिन तक बच्चों की शुद लेने वहां पे नहीं पोचा अक्समात बात हुई एक 15 दिन से मैं खुद हूं लोगों को मैं कांग्रेस च्छे वदल का कारे करता हूं मैं 15 दिन से उन लोगों की म मनवार कर रहा हूं बच्चों के बहुषी को आप देखो बच्चों की बहुषी की आप बात रखो आप चलो में चलते हैं हमने बड़ी मुश्कल से मान मनवार करने के बाद में हमारे जो लोकल जो नेता थे हम विदाइक साब के पास आये और कलक्टरी में बैटके आलोग कि बेनिवाल साहपुरा के सामने हमारी यह तैह हुआ कि हम आपके दूसरे वेकली वेवस्ता करते हैं कल सुबह आपको आदेश मिल जाएगा हमने इनको यह कह दिया अगर आप दूसरा आदेश देते तो बच्चों का हम समझा कि गतिरोद हम समाप्स करवा देंगे दूसरे जाने की जिसके चलते इमर्जेंस सुवेधा छोड़कर स्वास सेवाएं बंद रही वहीं डॉक्टर्स की हरताल पर जाने से मरीज काफी परिशान दिखे हरताल होने की कारण बिना दवाई लिए मरीजों का खाली हाथ भी लौटना पड़ा वहीं यूपी के सीतापुर में अवैत तरीके से पठाके बनाते समय धमाका हो गया जिहां इस धमाके से घर की दिवार के साथ ही चछद गिर गई जिसमें दो युफ्तिवां बुरी तरे से घायल हो गई घटना ग्राम बख हुआ की है और घर में धमाकी के बाद इलाके में अफरा तफरी मच गई सूचना पर पहुंची पलिस ने ग्रामिरों की मदद से आख पर काबू पाया वहीं आंपी के शिफपुरी में शिक्षा विभाग की 65 हैट बॉल प्रतियोगिता का आयोजिन किया गया आपको बता दें की समापन कारिकरम में मुख्य अथिति के रू को उज्जैन खिताब दिया गया समापन के मौके पर खाद एवं नागरिक अपूर्ती मंत्री ने विजयताओं को पुरुसकार भिवाटे MPK शिफपुरी में पूर्व केंद्री मंत्री जोतिर आदित्य सिंधिया ने प्रेस वार्ता की आपको बता दें की इस दोरान सिंधिया ने कहा कि लोकसभा चुनाओं में हार के चुनाओं की नतीजे से दिल को चोट पहुची है साथ ही सिंधिया ने कहा कि जनता ने मेरे हाथ बांध दिये सिंधिया ने भावखेडी के पीडित परिवार को आवास दिलाने के साथ हर संभव मदद का भी भरोसा दिलाया है मेरे में जब अतिवरिष्टी और बार की सित्य उत्पन भी यह घटना यहां रटीव हो कि और आक में आके जो कुछ भी मैं कर सकता हूं जो मेरी वस्यत है कि मैं कोशिश कर रहा हूं कि इतना मैं आके वहला आपको कह सकता हूं कि मुझसे आपको कमी निपाओ रहे रेवाडी से निर्दली ताल ठोक रहे बीजेपी निशकासित ने जनता से आशिरवाद मांगा है जी हां आपको बता दें कि बीजेपी से निशकासित रंदीर सिंग कापडिवास ने जनता से जीत का आशिरवाद मांगा इस दोरान रंधीर सिंग ने कहा कि सांसद राव इंदरजीत ने अपने स्वार्थ के चलते एक पोस्टर बाई को बिजेपी की टिकेट दिला दी साथ ही नोंने कहा कि राव इंदरजीत ने जनता के साथ बगावत की है उसका परिणाम उनको भुगतना पड़ेगा साथ ही उनोंने जनता से अपील करते हुए कहा कि ये तो वक्त ही बताएगा कि दिवाली पर किसका दिवाला निकलता है नफ्तेश टीवी के समधाता देवेंदर कुमार ने खास बाचीत की नगर अध्यक्ष अनुज मिश्रा से नवस्कार दोस्तों मैं हूं देवेंदर कुमार आप देख रहे हैं नफ्तेश टीवी नफ्तेश टीवी के प्रोग्राम खास मुलाकात में आपका स्वागात है आज आपको साजापु जिले के पुमाया तैसिल के युबा मोर्चा के एक ऐसे अध्यक्ष से मिलवाने जाए जिसने युबा मोर्चा टीम के लिए बहुत कुछ किया है और भाजपा के लिए भी बहुत कुछ किया है आईए हमारे साथ ऐसे ही एक सक्स मौजूद है अनुज मिस्क्रा जी अनुज जी आपका बहुत बहुत स्वागत है नमसे शीविफ है ये बताएए आपने युवा मोजटा टीम के लिए बहुत कुछ के इसके वारे आपका कहना चाहेंगे मैं और कुछ ना कहते हुए बस भाई इतना कहना चाहूंगा कि हमारे साथ जो युवा पूरी दंदारी और पूरी मेहनत से हमारे साथ लगके एक काम किया मैं उनका सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और मैं ज़्यादा कुछ ना कहते हुए बस इतना कहना चाहूँगा कि यूवा देश की एक रीड की हड़ी के समान है अगर यूवा चाहें तो देश का भविष्टी बदल सकता है माबाप भारत देश की राजनीत में अपने बच्चों को दूर करने की कोशिस करते हैं पर उन माबाप को हम कहना चाहूँगा कि नगर की राजनीत हो चाहें चेतर की राजनीत हो चाहें जिले की राजनीत हो अगर तब यह नहीं है कि अगर कोई यूवा राजनीत में आता है तो इसका मतलब यह नहीं है कि वो राजनीत ही करें अगर युवा राजनीत में आता है तो अपने देश का भविष्टी, अपने गाउं का भविष्टी की एक नौजवान युवा है, मैं बलकि मैं युवा, युवाओं की राजनीत करता हूं, तो मैं यह भी कहना चाहूंगा कि सबसे पहले हमारे छेत्र के जितने भी नौजव केवल यही रहता है कि हम कुछ ना कुछ आगे बढ़के लोगों को ये तही जिसा निर्देश दें कि अपने देश में क्या हो रही, क्या नहीं हो रहा है, क्या हो रहा है, इसके लिए सामाज के लिए हम सब को आगे बढ़कर अपना लच्च शुईकार करना चाहिए, बलकि कि मैं राजनीद करता हूं, मैं नगरदेश उभा मोर्चा का हूं, मैंने आज तब कोई भी ऐसा कार नहीं किया, जिसके किसी भी नौजवान का सर सलमते नीचा हो, या कोई उनसे कहे कि आपका अधिच इस तरीके से कोई भी कारिखा भी है। हुए हैं, उसमें बने का तो एक ही, पर मैं मैंने सोचा, मैं वहां बैठा हुआ था, तो मैंने सोचा कि आभेदन ना जाएं, बल्कि यहां पोगाए में किसी एक को निक्त कर दिया जाए, जिससे थोड़ा ठीक रहता है कि जब सब लोग सहमत होते हैं, अच्छा जिने में ना करना चाहता हूं कि नौ में मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, कि मैं इतना जरूर कहना चाहूंगा, कि नगर अदेश उसी को बनाया जाए, जो नगर अदेश के काबिल हो, नगतेश TV चैनल से पढ़िया, किसी ने छेत्र में नाम रोसन नहीं किया, जब से आप जैसा जो से तीन सो नौजवान कारे करता है, जो हर्चमें, वो अपने छेत्र में हमारे पास भी पहन आते हैं कभी, कि आपके पुवाएं से नगतेश TV चैनल के भाई देवेंद्र जी आये हुए है, जिनका छेत्र में बहुत नाम है, जो कि पुवाएं मोचा के नगर अद्याच वहीं जैपुर में सोमवार सुभे मुख्यमंत्री आवास पर जन सुनवाई की गई, आपको बता दें कि सीम गहलोत ने प्रदेश भर में आये फरियादियों की समस्याय सुनी और समस्याओ का निराकरन करने का भी आश्वासन दिया, इस जन सुनवाई में सैकड़ों लोग अपनी समस्याओ को लेकर पहुचे, वहीं आवास पर मुख्यमंत्री ने भी सभी को समस्याओ को सुनने का समय लोगों को दिया फिलाल नफ्तेश टीवी में इतना ही देश और दुनिया की तमाम ताजी खबरों के लिए देखते रहें नफ्तेश टीवी